हेलो स्टूडेंट्स, number theory के ट्वेंटिएथ लेक्चर में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग कॉन्ग्रुएंसेस से रिलेटेड नाइन्थ theorem देखेंगे। मतलब पूरे नंबर सीरीज़ का ये नाइन्थ theorem है, कॉन्ग्रुएंस से रिलेटेड ये दूसरा theorem है। आज का वीडियो कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज मैं नाइन्थ वाले theorem में टोटल छः प्रॉपर्टी बताऊंगा। ये प्रॉपर्टी बहुत ही आ, काम की हैं आपके, खासकर number theory में। ठीक है, तो आ, इस प्रॉपर्टी को बहुत ध्यान से देखिएगा, मतलब आज की वीडियो को। मैं आपको पहले बता दूं, मैंने कॉन्ग्रुएंस से रिलेटेड अलग से वीडियो बनाया हुआ है, जहाँ पे मैंने कॉन्ग्रुएंस को बहुत ही अच्छे से समझाया है। तो अगर आपने मेरे पिछले लेक्चर्स देखे हैं तो आपको हर एक चीज़ें समझ में आएंगी। जितने भी मेरे पिछले 19 लेक्चर्स हैं वो सब के सब एक प्लेलिस्ट में मौजूद हैं। आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए और आप हर वीडियो को फिर फ्री में एक्सेस कर पाएंगे। ठीक है, मतलब लेक्चर्स का कोई कॉस्ट नहीं है। ठीक है, तो चलिए फिर ट्वेंटिएथ लेक्चर शुरू करते हैं। तो देखिए, आज के वीडियो में हम लोग नाइन्थ theorem प्रूफ करेंगे। theorem कहता है कि अगर ए बी के कॉन्ग्रुएंट है और सी डी के कॉन्ग्रुएंट है तो A plus C B plus D के कॉन्ग्रुएंट होगा। इसको प्रूफ कैसे करें, देखिएगा बहुत ईजी है। मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ प्रूफ, देखिएगा कैसे मैं प्रूफ करूँगा। क्योंकि मुझे मालूम है ए कॉन्ग्रुएंट है बी के मॉडुलो एन और सी जो है वो कॉन्ग्रुएंट है डी मॉडुलो एन के। ठीक है, तो मुझे पता है कॉन्ग्रुएंस के डेफिनेशन से कि अगर ए बी के कॉन्ग्रुएंट होता है तब जो एन है वो ए माइनस बी को डिवाइड करता है। ठीक है, मतलब अगर ए बी के कॉन्ग्रुएंट है तो एन ए माइनस बी को डिवाइड करता है। ये सब मैंने आपको बातें पिछले लेक्चर्स में बताई थी। उसी तरह सी अगर डी के कॉन्ग्रुएंट है तो एन जो होगा वो सी माइनस डी को डिवाइड करेगा। ठीक है, तो number theory की प्रॉपर्टी कहती है कि अगर n जो है वो a माइनस बी को डिवाइड कर रहा है, n जो c माइनस डी को भी अगर डिवाइड कर रहा है, तो अगर आप इन दोनों को जोड़ देंगे तो n उसको भी डिवाइड करेगा। मतलब जो आएगा जोड़ने पे n उसको भी डिवाइड करेगा। तो n divide मैं लिख दे रहा हूँ a minus B plus C minus D। मतलब मैंने क्या किया, मैंने इस चीज़ और इस चीज़ को जोड़ा तो n उसको भी डिवाइड करेगा। और इस चीज़ के भी बारे में मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में बताया था। अब देखिए मैं क्या करूँगा, मैं लिखूंगा n divide a और c को मैं साथ में लिख रहा हूँ तो a प्लस सी हो जाएगा, एक ब्रैकेट में कर ले रहे हैं, फिर बीच में माइनस लगा रहा हूँ क्योंकि b जो है वो नेगेटिव में है। ठीक है, तो मैं लिख रहा हूँ माइनस बी और माइनस डी। अब मैं चाहूँ तो इन दोनों में माइनस कॉमन ले सकता हूँ क्योंकि माइनस दोनों के पास ही है। ये हो जाएगा n divide a plus c एक ब्रैकेट में, माइनस कॉमन लेने के बाद b प्लस डी हो जाएगा एक ब्रैकेट में। तो आप देख सकते हैं n जो है वो a plus c minus b plus d को डिवाइड कर रहा है। तो क्योंकि a माइनस बी को अगर n डिवाइड कर रहा है तो a b के कॉन्ग्रुएंट हो जाता है।
ठीक है, मतलब अगर इस तरह से आप लिख रहे हैं इसका मतलब होता है ए बी के कॉन्ग्रुएंट है। उसी तरह ऐसा मैं कह सकता हूँ क्या ए प्लस सी जो है वो कॉन्ग्रुएंट है बी प्लस डी के? बिल्कुल कह सकता हूँ। तो यहाँ से मैं लिखूँगा कि जो ए प्लस सी है वो कॉन्ग्रुएंट है बी प्लस डी के मॉडुलो एन। ठीक है, आप देख सकते हैं कितने आसानी से जो पहली वाली प्रॉपर्टी थी वो प्रूफ हो गई। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। अब देखिएगा सेकंड वाली प्रॉपर्टी मैं कैसे प्रूफ करूँगा, बहुत ईजी है। जैसे पहली प्रॉपर्टी मैंने प्रूफ की, सेम उसी तरीके से दूसरी वाली भी प्रॉपर्टी आ जाएगी, क्योंकि मुझे मालूम है ए जो है वो बी के कॉन्ग्रुएंट है मॉडलो एन के, ठीक है, और सी जो है वो कॉन्ग्रुएंट है डी मॉडलो एन के, ये बात तो मुझे मालूम थी। तो इसका मतलब ये है कि एन जो है वो ए माइनस बी को डिवाइड करेगा, और सी अगर डी के कॉन्ग्रुएंट है तो एन जो है वो फिर सी माइनस डी को भी डिवाइड करेगा। तो एन एक ही नंबर ए माइनस बी को भी डिवाइड कर रहा है, सी माइनस डी को भी डिवाइड कर रहा है, तो अगर आप इन दोनों को माइनस कर देंगे यानी घटा देंगे तो भी डिवाइड करेगा एन उसको। तो जाएगा n divide a minus B को मैं घटा दे रहा हूँ सी माइनस डी के साथ। ठीक है, मतलब जब आप ए माइनस बी और सी माइनस डी को माइनस कर देंगे तो भी एन उस चीज़ को डिवाइड करेगा। ठीक है, इस चीज़ के भी बारे में मैंने पिछले लेक्चर में बताया था, मतलब आई थिंक वो छठवां या सातवां लेक्चर रहा होगा। ठीक है, जो number theory के कॉन्सेप्ट हैं वो काफ़ी रिलेट होके चलते हैं, मतलब बहुत ही रिलेटेड होते हैं। अगर आपने एक भी टॉपिक मिस किया तो फिर आपको अगला लेक्चर नहीं समझ में आएगा। ठीक है, तो देखिए हुआ क्या, आप यहाँ से ऐसे कह सकते हैं क्या कि एन जो है वो डिवाइड करेगा ए माइनस बी, ये माइनस अंदर जाएगा तो माइनस सी प्लस डी कर देगा। तो आप ए और सी को एक साथ लिखिए, ठीक है, तो ये जाएगा n divide a minus c, एक ब्रैकेट में कर ले रहे हैं, फिर इस माइनस बी और इस प्लस डी को एक साथ लिख रहे हैं, माइनस बी प्लस डी। ठीक है, फिर मैं लिख रहा हूँ एन डिवाइड कर रहा है ए माइनस सी को, और इन दोनों में अगर माइनस कॉमन ले लिया जाए तो बी माइनस डी हो जाएगा। सही बात है, कॉमन वॉमन लेना तो आता ही होगा, आप ट्वेल्थ के बाद मैथ ले रहे हैं तो इतना तो करना आता ही होगा। तो आप देख रहे हैं ना कि ए माइनस सी अगर माइनस हो रहा है बी माइनस डी से तो एन उसको भी डिवाइड कर रहा है। तो इसका मतलब ये मैं कह सकता हूँ क्या ये वाली चीज़ जो है वो इस वाले चीज़ के कॉन्ग्रुएंट होगी, बिल्कुल कह सकता हूँ। यहाँ से मैं लिखूंगा ए माइनस सी जो है वो कॉन्ग्रुएंट है बी माइनस डी के मॉडुलो एन। ठीक है, तो आगे दूसरा वाला भी प्रूफ कितना ईजी है, आप देख सकते हैं, दूसरा वाला भी प्रूफ हो गया। अब देखिए तीसरी वाली प्रॉपर्टी कैसे हम लोग प्रूफ करेंगे, तीसरा वाला भी आ जाएगा, थोड़ा सा ट्रिकी है। हमें मालूम है ना कि ए जो है वो कॉन्ग्रुएंट है बी मॉडुलो एन के, ये बात तो हमें मालूम है। उसी तरह सी जो है वो कॉन्ग्रुएंट है डी मॉडुलो एन के, ये भी बात हमें मालूम है। तो अगर ए बी के कॉन्ग्रुएंट है तो एन जो है वो ए माइनस बी को डिवाइड करेगा, उसी तरह एन सी माइनस डी को भी डिवाइड करेगा।
तो देखिएगा मैं क्या कर रहा हूँ, एन जो कि ए माइनस बी को डिवाइड कर रहा है, इसमें मैं अगर सी को मल्टीप्लाई कर दूँ तो भी तो एन डिवाइड ही करेगा ना। आप इस चीज़ में सी को मल्टीप्लाई कर देंगे तो भी एन उस चीज़ को डिवाइड करता है, ठीक है। अगर आपने मेरे पिछले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो फिर हो सकता है आपको ये बात ना समझ में आए कि कैसे सी मल्टीप्लाई करेंगे तो एन फिर भी उसको डिवाइड करेगा, ठीक है। तो ये मैंने बात ऑलरेडी पिछले लेक्चर्स में बताई हुई है, ठीक है। तो अब देखिए क्या होगा, जब आप सी मल्टीप्लाई कर देंगे तो अंदर जाएगा तो A C minus B C हो जाएगा, ठीक है। अब हम इस सी माइनस डी पे आते हैं। तो अगर एन सी माइनस डी को डिवाइड कर रहा है तो अगर आप सी माइनस डी में बी मल्टीप्लाई कर देंगे, अगर आप इस सी माइनस डी में बी को मल्टीप्लाई कर देंगे तो भी एन उस चीज़ को डिवाइड करेगा, है ना। तो यहाँ से आ जाएगा N divide B C minus B D, जब आप बी को अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आएगा, ठीक है। अब आप सोचिए, क्योंकि एन इस चीज़ को डिवाइड कर रहा है, एन इस चीज़ को भी डिवाइड कर रहा है, तो दोनों को जब आप प्लस कर देंगे तो भी तो एन डिवाइड करेगा। तो यहाँ से मैं लिख सकता हूँ N divide A C minus B C plus B C minus B D, दोनों चीज़ों को आपने प्लस कर दिया है, क्या किया है, प्लस, तो फिर भी एन डिवाइड करेगा। प्लस करने का फ़ायदा क्या है, ये बी सी से ये माइनस बी सी कट जाएगा, तो हमें मिलेगा क्या, हमें मिलेगा N divide A C minus B D, ठीक है। तो अगर A C minus B D आ रहा है, इसका मतलब ए सी और बी डी क्या है, कॉन्ग्रुएंट है। यहाँ से लिखूंगा A C congruent to B D modulo N, ठीक है। आप देख सकते हैं कितना आसानी से आ गया ये। तो थर्ड वाली प्रॉपर्टी भी प्रूफ हो गई। अब देखिए फोर्थ क्या है, ए का पावर एम कॉन्ग्रुएंट है बी के पावर एम से, तो ये हमें प्रूफ करना है, है नहीं। तो आप जानते हैं ए जो है वो कॉन्ग्रुएंट है बी मॉडलो एन के, ठीक है। इसी बात को मैं वापस लिख दूं, ए कॉन्ग्रुएंट है बी मॉडलो एन के, तो आपको कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत होनी नहीं चाहिए, ठीक है। अभी आपने जो तीसरी प्रॉपर्टी देखी है, इसी की मदद से हम लोग चौथी प्रॉपर्टी प्रूफ करेंगे। देखिएगा कैसे। आपने तीसरी प्रॉपर्टी में समझा क्या, आपने ये समझा कि अगर ए कॉन्ग्रुएंट है बी मॉडलो एन के और सी कॉन्ग्रुएंट है डी मॉडलो एन के, तो आप एक्चुअली इस ए सी और इस बी डी को मल्टीप्लाई कर सकते हैं, यानी ए सी भी कॉन्ग्रुएंट होगा बी डी मॉडलो एन के, सही बात है। तो मैं थर्ड प्रॉपर्टी यूज़ कर रहा हूँ, तो बाय लिखूंगा बाय थर्ड, मैं इस ए को ए में मल्टीप्लाई कर सकता हूँ तो ए स्क्वायर हो जाएगा, कॉन्ग्रुएंट टू बी को बी में मल्टीप्लाई कर दूंगा तो बी स्क्वायर हो जाएगा मॉडलो एन, ठीक है। फिर से मैं लिख रहा हूँ A congruent to B modulo N इसके नीचे, और फिर से मैं तीसरी प्रॉपर्टी लगा रहा हूँ। तीसरी प्रॉपर्टी क्या कहती है कि आप दोनों को मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो ए को इस ए स्क्वायर को ए में करेंगे तो ए क्यूब हो जाएगा, कॉन्ग्रुएंट टू बी स्क्वायर को बी में करेंगे तो बी क्यूब हो जाएगा, मॉडलो एन हो जाएगा, है ना। तो इसी तरह अगर आप रिपीट कर दें कई बार तो कभी ना कभी ए का पावर एम आएगा ही, कॉन्ग्रुएंट टू बी का पावर एम आएगा कभी ना कभी, ठीक है, मॉडुलो m। क्या आपको मेरी बात समझ आई? तो इस तरह से हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं फोर्थ वाले प्रॉपर्टी भी प्रूफ हो गई। अब देखिए फिफ्थ वाली प्रॉपर्टी कैसे प्रूफ करेंगे। फिफ्थ वाली प्रॉपर्टी क्या करिए कि अगर ए और बी आपस में कॉन्ग्रुएंट हैं तो इनमें आप कुछ अगर एम जोड़ देते हैं तो भी वो दोनों आपस में कॉन्ग्रुएंट ही होंगे। कैसे प्रूफ करें देखिएगा। पहले मुझे बताइए आपने क्या फर्स्ट प्रॉपर्टी समझी थी अच्छे से? समझी थी तो बताइएगा। आपने पहली प्रॉपर्टी में देखा था कि अगर ए कॉन्ग्रुएंट है बी मॉडलो एन के और सी कॉन्ग्रुएंट है डी मॉडलो एन के, तो आप एक्चुअली इन दोनों को प्लस कर सकते हैं। तो ए प्लस सी हो जाएगा congruent to B plus D हो जाएगा मॉडुलो एन, ठीक है। मतलब आप इन दोनों को जोड़ सकते हैं, पहली वाली प्रॉपर्टी यही कहती है, ठीक है। मतलब अगर इस तरह से दो चीज़ गिवन है तो दोनों को आप जोड़ सकते हैं, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा, मैं कह सकता हूँ ए जो है वो कॉन्ग्रुएंट है बी मॉडुलो एन के, ये तो बात सही है, तो गिवन ही है मैं क्वेश्चन में। मैं ये भी कह सकता हूँ एम जो है वो कॉन्ग्रुएंट होता है खुद के मॉडुलो एन। ये मैंने बात आपको फर्स्ट सॉरी प्रीवियस लेक्चर में बताई थी कि कोई नंबर ए जो है वो खुद के कॉन्ग्रुएंट तो होता ही है, ठीक है। प्रीवियस लेक्चर में मैंने बताई थी बात आपको, ठीक है, या फिर जब मैंने कॉन्ग्रुएंस बताया था तो भी ये बात बताई थी। तो अगर ए कॉन्ग्रुएंट है बी के, एम तो एम के कॉन्ग्रुएंट होता ही है, तो मैं दोनों को प्लस कर सकता हूँ बाई प्रॉपर्टी वन। मैं लिखूंगा by property one, by using property one, by using one मैं इन दोनों को प्लस कर सकता हूँ। तो ए प्लस एम आ जाएगा congruent to B plus M आ जाएगा, ठीक है, मॉडुलो एन, ठीक है। तो आप देख सकते हैं पांचवीं वाली प्रॉपर्टी कितने आसानी से आ गई, ठीक। अब छठवीं वाली प्रॉपर्टी प्रूफ कर देंगे तो बहुत ही आसानी से आ जाएगा। तो वापस से एक बार तीसरी प्रॉपर्टी की तरफ चलते हैं। तीसरी प्रॉपर्टी क्या कहती थी, अगर ए बी के कॉन्ग्रुएंट है, सी डी के कॉन्ग्रुएंट है, तो आप इस ए को सी में मल्टीप्लाई कर सकते हैं, कॉन्ग्रुएंट होगा बी को जब आप डी में मल्टीप्लाई कर देंगे तो, ठीक है, अंडर मॉडुलो एन। इसी प्रॉपर्टी की मदद से हम लोग छठवीं वाली प्रॉपर्टी प्रूफ करेंगे। देखिए कैसे, आपको मालूम है ए कॉन्ग्रुएंट होता है बी मॉडुलो एन के, ठीक है, और एम तो कॉन्ग्रुएंट होता ही एम मॉडुलो एन के, कोई कोई नंबर खुद के तो कॉन्ग्रुएंट होता ही है। तो मैं अगर यूज़ करूं बाय यूजिंग थर्ड, तीसरी प्रॉपर्टी मैं यूज़ करूं तो इस ए और एम को मल्टीप्लाई कर सकता हूं, कॉन्ग्रुएंट टू बी और एम को आपस में मल्टीप्लाई कर सकता हूं, ठीक है, मॉडुलो एन। आप देख सकते हैं दो तीन लाइन में ही प्रूफ आ गया। तो छठी वाली प्रॉपर्टी भी यूज़ हो गई, प्रूफ हो गई सॉरी। तो आज के वीडियो में हम लोग बस इतनी ही प्रॉपर्टी देखेंगे, यही ज़्यादा काम की हैं। अगले लेक्चर्स में मैं कुछ और थ्योरम्स कराऊंगा, वो भी यूज़ होते हैं लेकिन कम यूज़ होते हैं, ठीक है। तो इन सबको याद नहीं रखना है, जब आप इन पे बेस्ड क्वेश्चंस लगाएंगे ना तो ये सब ऑटोमेटिकली याद हो जाएंगे, ठीक है। तो अगले लेक्चर्स के लिए आप तैयार रहिए, मैं इन सब प्रॉपर्टी का यूज़ करूँगा अगले लेक्चर्स में, ठीक है। तो अगले वीडियो में मैं एक और थ्योरम कराऊंगा, वो भी आप देख लीजिएगा, ठीक है, प्लेलिस्ट से। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।